Electric motor related videos, इस प्लेलिस्ट का ये दूसरा वीडियो है जिसमें मैं आपको बताऊंगा parts of electric motor के बारे में। इस वीडियो से पहले मैंने एक वीडियो और एक अपलोड करा था जो कि रिलेटेड था what is electric motor. अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो ऊपर आई बटन पे मैं लिंक दे देता हूँ, एक बार आप उस वीडियो को जरूर चेकआउट करें। इस वीडियो में मैं आपको जो भी बातें बताऊंगा उससे रिलेटेड मैं अपना खुद से hand writing notes description box में पीडीएफ लिंक कर रहा हूँ, आप एक बार वो पीडीएफ को जरूर डाउनलोड कर लें। पहले आप वीडियो को देख लीजिए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बात ये क्लियर कर देना चाहूँगा, मैं आपको जिस motor के parts के बारे में बताऊँगा उस motor का नाम है थ्री फेज induction motor, क्योंकि इंडस्ट्री में पचासी percent three phase induction motor का यूज़ आज के टाइम पे करा जाता है as compare to D C motor and slip ring induction motor. Guys three phase induction motor का पहला पार्ट का नाम है स्टेटर। तो गाइस जैसे कि इस नाम से ही हमें पता चल रहा है कि ये जो है कोई मूविंग पार्ट नहीं है, ये एक तरह का स्टेटर यानी कि स्ट्रेट पार्ट है जिसमें हमारा फील्ड कॉइल को जो है माउंट करा जाता है। ये स्टेटर वाइंडिंग में ही जब हम लोग थ्री फेज का सप्लाई देते हैं तो हमारे स्टेटर में ही रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होता है और ये रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड हमारे रोटर के साथ अलाइन होता है और उसके बाद हमारा रोटर मूव करना यानी कि हमारा motor घूमना स्टार्ट करता है। अब दूसरे parts के बारे में बात करते हैं जिसका नाम है रोटर। अब गाइस ये रोटर पार्ट को ही जो है एक्चुअली में armature कहा जाता है और ये रोटर पार्ट जो है हमारे थ्री फेज induction motor में squirrel केज टाइप का रहता है। अब squirrel केज ये नाम इसलिए दिया गया है, इस रोटर को जब आप अच्छे से देखोगे तो आपको पता चलेगा कि इस रोटर में पतले पतले रॉड्स का यूज करा गया है और उस रॉड्स को जो है आपस में शॉर्ट कर दिया गया है, यानी कि कोई भी वाइंडिंग इस रोटर में आपको देखने को नहीं मिलेगा। जब motor के स्टेटर पार्ट में हम लोग सप्लाई देते हैं तो रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड बनता है, वो रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड हमारे squirrel cage रोटर के साथ अलाइन होता है और उसके बाद हमारे squirrel cage रोटर जो है वो आपस में शॉर्ट होते हैं, जिसके वजह से इस जगह में गाइज हमारा करंट फ्लो होना स्टार्ट हो जाता है। क्योंकि फैराडे लॉ में हम लोगों को बताया गया है कि अगर कोई एक क्लोज लूप है, उस क्लोज लूप को अगर हम लोग किसी भी मैग्नेटिक फील्ड में लाएंगे और वो सर्किट अगर क्लोज रहेगा तो उससे करंट बहना स्टार्ट होगा। तो इस कंडीशन को फॉलो करता है रोटर के जो पतले पतले रॉड्स है उससे जब करंट फ्लो होना स्टार्ट होता है उस जगह में इलेक्ट्रिक फील्ड बनता है जहां पर north pole south pole create होता है और इसके बाद हमारा रोटर घूमना स्टार्ट हो जाता है। अब तीसरे parts का नाम मैं आपको बताता हूँ जो है Terminal box. तो basically guys three phase induction motor हो या फिर slip ring induction motor हो, जो कि इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा यूज़ होते हैं, इसके Terminal box जो है आपको सेम देखने को मिलेगा। इसमें दो तरह का वाइंडिंग होता है, फर्स्ट स्टार वाइंडिंग और दूसरा डेल्टा वाइंडिंग। अब क्या है कि ये जो स्टार वाइंडिंग और डेल्टा वाइंडिंग में एक छोटा सा डिफरेंस है, मैं आपको बता देता हूँ, आपको बहुत अच्छे तरीके से इस चीज़ को भी समझ में आ जाएगा।
Guys जब स्टार कनेक्शन से हम लोग motor को रन करते हैं तो क्या है कि हमारे motor के एक वाइंडिंग में सिर्फ और सिर्फ दो सौ तीस वोल्टेज जो है हमारा जाता है। और जब हमारा motor डेल्टा कनेक्शन पे रन होता है तो उस टाइम हम लोग motor के एक सिंगल वाइंडिंग पे हम लोग जो है चार सौ पंद्रह वोल्टेज देते हैं। तो आप देख रहे हो कि स्टार कनेक्शन पे आपका motor जो है दो सौ तीस वोल्टेज से रन हो रहा था और डेल्टा कनेक्शन से आपका motor जो है चार सौ पंद्रह वोल्टेज से रन होता है। तो अगर आपको इसके बारे में पता था या फिर नहीं, आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और अगर स्टार डेल्टा कनेक्शन से रिलेटेड आपको वीडियो चाहिए तो वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अब गाइस चौथा parts का नाम है cooling fan. ये cooling fan एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारे थ्री फेज induction motor के लिए, क्योंकि गाइस हमारा जो motor का बॉडी है उस बॉडी में आप देखोगे कि स्लॉट्स कटे होते हैं, ठीक है। अब हमारे जो Rotor है, Rotor के साथ शाफ्ट लगा हुआ रहता है और हमारे motor के नॉन ड्राइव साइड में cooling fan को लगाया जाता है। यानी कि जब हमारा Rotor घूमेगा तो वो शाफ्ट के साथ हमारा cooling fan भी रन होना स्टार्ट होगा। और cooling fan क्या करेगा, हमारे motor के नॉन ड्राइव के पीछे साइड से हवा को खींच के हमारे motor के जो बॉडी है जहां पर स्लॉट्स कटा हुआ है उसमें जो है वो एयर देना स्टार्ट करेगा। एयर किस लिए देगा, क्योंकि जब हमारा motor साइड पे रन हो रहा होता है तो उस कंडीशन पे हमारे motor के वाइंडिंग पे हीटअप जनरेट होता है, जो हीटअप हमारे motor के बॉडी पे आता है। तो जब हमारे motor के बॉडी पे हीट जनरेट होना स्टार्ट हो जाता है तो इस कंडीशन पे हमारे motor में जो cooling fan है वो cooling fan हवा को सर्कुलेट करता है हमारे motor के बॉडी तक, हमारा motor हीटअप होने से बचता है। यानी कि हमारा जो cooling fan है वो हमारे motor को कूल रखने में हेल्प करता है। तो गाइज आप समझ सकते हो ये cooling fan का भी एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। तो cooling fan को आप जो है कभी इग्नोर नहीं कर सकते हो। अगर आप cooling fan को नहीं लगाओगे, आपका motor इसी तरह अगर आप चलाते जाओगे तो एक लॉन्ग टाइम के बाद क्या है कि आपके motor में जो वाइंडिंग है उसका इंसुलेशन ब्रेक हो जाएगा हीटअप के कारण। तो गाइज अभी मैंने आपको चार टोटल parts के नाम बताया जो कि थ्री फेज induction motor से रिलेटेड था। अगर आपको इस वीडियो से एक परसेंट भी हेल्प मिला हो तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर करें और अगर चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। और गाइज लास्ट में एक बात ये बताना चाहूँगा, इंस्टाग्राम का पेज अभी तक विजिट नहीं करे हो तो प्लीज़ एक बार विजिट करो। इंस्टाग्राम पे जाओ, आप उधर सर्च करो at the rate TechAtul, आपको जो पहला पेज मिलेगा वही मेरा ऑफिशियल पेज है जिसमें मैं बहुत सारे नॉलेजेबल पोस्ट शेयर करता हूँ। तो एक बार आइए देखिए, अच्छा लगता है तो ही शेयर, अच्छा लगता है तो ही फॉलो करिए। के बाद जो नेक्स्ट वीडियो मैं लाऊंगा जो कि तीसरा वीडियो रहेगा इस प्लेलिस्ट का, इलेक्ट्रिक motor रिलेटेड वीडियोस, उसमें मैं आपको बताऊंगा types of motor based on mounting, यानी कि माउंटिंग के हिसाब से जो हम लोग motor को जहां पर माउंट करते हैं उसके हिसाब से हमारा motor को कितने types में डिवाइड करा गया है। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए।